Hi everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ पोहा। ये पोहा मैंने बहुत ही Different तरीके से बनाया है और ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पोहा बनाने के लिए मैंने लिया है दो टमाटर, एक प्याज, नींबू, हरी मिर्च, थोड़े से करी पत्ता और पोहा। अब हमें एक पैन लेना है और उसके ऊपर एक छाननी रख देंगे और उसमें हम ऐड करेंगे पोहा और पानी। अब हमें पोहे को दो से तीन बार अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हमें पोहा इसी तरह से रखा हुआ छोड़ देना है, जिससे इसका एक्सेस वाटर पैन में आ जाए। अब हमें लेने हैं थोड़े से मूंगफली के दाने। अब हमें एक कढ़ाई में ऑयल गरम करना है और उसमें मूंगफली के दाने ऐड कर देंगे। अब हमें उसे लो फ्लेम पर धीरे-धीरे चलाते हुए फ्राई करना है। लो फ्लेम पे ही फ्राई करना फ्रेंड इसे, नहीं तो क्या होगा, मूंगफली के दाने बाहर से तो जल जाएँगे और अंदर से वो कच्चे रह जाएँगे। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है और उसमें थोड़ा सा ऑयल गरम करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सरसों के दाने और इसे चटकने देंगे, जिससे इसका फ्लेवर अच्छी तरह से तेल में आ जाए। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मेरा सबसे फेवरेट करी पत्ता। करी के पत्ते के बिना तो पोहा बिल्कुल अधूरा ही है। इसे भी हम लो फ्लेम पे भूनेंगे, जिससे दोनों का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए ऑयल में। अब हम इसमें थोड़ा सा पोहा ऐड करेंगे और इसमें हम डालेंगे अब अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और लाल मिर्च पाउडर और इसमें स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पोहा। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जिससे सारे मसाले पोहे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। आप चाहें तो हरी मिर्च पहले भी डाल सकते हैं। अब प्याज, टमाटर और हरी मिर्च को बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें प्याज भी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से।
अब हम इसमें मूंगफली के दाने भी मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए प्याज, टमाटर, मूंगफली के दानों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें नींबू निचोड़ लेंगे, जिससे पोहा बहुत ही ज़्यादा खिला खिला बनेगा। ये देखिए, इसका कलर भी कितना सुंदर आया है। अब हम पोहे को सर्व करेंगे। देखिए, ये देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। अब मैंने इसे नींबू, हरी मिर्च और करी पत्ता से गार्निश किया है। Thank you friends for watching this video.